जुदिराजी सुदिराजी सराय और थोड़ा वीदा पीपल के जितने हमारे साथी जुड़े सब को इसके बारे में जो हमारे चारो तरह बंदकार फैला हुआ है कि इसको थोड़ा कुछ परकास डालने का कुछ समण संग वीदा पीपल ही समण संग है और समण ही वीदा पीपल है वीदा पीपल आज का सब्द है जो अमिधान में है और समण क diarrhea कि समयक सम्धान में है कि यानि सम्धान होता है समयक सम्धान होताय कि वह सम्धान है जो ब्ध्र से पहले चलता था कि उसके नाम के साथ ही सम्म 또 हर बात बंए सम्म्यक लगाते थे सम्मा सम्म्यक का मतलब है बिल्कुल सही राइट यानि पॉजिटिव जैसे चाकू होता है उसका इस्तमाल होता है सम्म्यक वी और असम्मा भी राइट वी और रॉंग वी तो यहां बुद्ध ने साफ साफ कहा है कि नियम वही मनुस्थ्य के लिए हमारे लोगों को कोई नहीं करने देगा। बहुत आसान सी बात हैं, मगर करने नहीं देगा। व? क्योंकि उसमें आपकी प्रॉस्परेटी 라, आपके एकटे होने iki, आप क्या सब कुछ है उसके आंदर तो आपको कोई यह नहीं पता होने देगा कि हम समण हैं और हमारा कभी पहले संग होता था इस बात की जानकारी आपको कोई नहीं होने देगा और वो लोग भी नहीं करेंगे जिनको ये बात पता है ये बहुत कमाल की बात है कि समण जैसा सब्द जो पूरे भारत में बहुत पहले से चलता आ रहा है जब भारत इसका नाम भी नहीं था तब से हम समण लोग हैं, मगर हमारी जो पहचान है, जो समण संग है, उस पहचान को नहीं बताया, उसको बदल दिया, समण का शिर्मन कर दिया, शिर्मन का मतलब बदल दिया, पाली में काम करने को कम कार बोलते हैं, काम करने वाला कम कार, मगर उन्होंने बदल दिया इसको पाली से संस्कत में संस्कायद कर दिया मौडिफाइड कर दिया संस्कायद का मतलब है मौडिफाइड करना बदलना तो इस पाली के पराने सब्द को बदल दिया मौडिफाइड कर दिया संस्कायद कर दिया संस्कत बना दिया और कह दिया हम स के लावा कुछ काम करेंगे नहीं और अगर हमारी पहचान हम पुरानी कियेंगे कि सर्मण शब्द नहीं हमारा समण सब्द है और समण का मतलब है कि हम राजा है क्योंकि बुद्ध सर्मण नहीं है समण है बुद्ध मेहनत करने वाले मजदूर नहीं है वो समण समाज के समण हैं और जो महावीर जहर हैं वो भी समण हैं और हम सारे समण हैं इस बात को आपको कोई नहीं बताएगा यह आपको खुद खुदनी पड़ेगी खुद निकालनी पड़ेगी खुद ढूननी पड़ेगी इसलिए डॉक्टर अमबेटकर जैसे जो दुनिया के मौडर्न हिस्ट वो पहले एक परिवार के लोग रहे हैं इसलिए वह सोल्मय नम्मर की वॉल्यूम देखे जाते हैं में क्या है सोलमे नम्मर के वॉल्यूम में कैश day kya क्या है पाली की वारे मसे द baptर ना कि कि उनके बच्चे या sixtॉत जैसे लोग है सब्सक्रानी क्या मत्तब है इसका क्या n और रंगलेजी नहीं सेये और नहीमें में जहें राट वेंग्रय जी नहीं में चलती थे तो एस्योथ दूसर आपके चांब पुरान हैं पुरान नहीं आप लोगों की देखें गरंथ है पुरानी बिक्ताब हैं पुरानी लिखी होई जहागाई नहीं है 400-500 साल परानी है इनको डायनमाइट से आग लगा दो ऐसा बोलते हैं वो जो उन्होंने एनिलेशन काश्ट दिया है कि अगर जान चुड़ानी है और अपने आपको मुक्त करना है तो इनको डायनमाइट से आग लगा दो मगर वो हमको कहके जाते कि मैं संस्कत की डिशनरी देखे जा रहा हूं तो संस्कत पढ़ना उसको समझना ऐसा भी नहीं देखे गए तो हिंदी की भी नहीं देखे गए क्योंकि हिंदी चलती है भारत में अधिक्तर छेत्रों में हिंदी की भी नहीं देखे गए तो कम से कम मरा मराठी की देखे गए पुरानी उस भासा की देखे गए जिसको कोई नहीं जानता था इस उम्मीद में देखे गए कि उनके बच्चे एक नाएक दिन इसको पढ़ेंगे और समझेंगे कि मतलब क्या है और समन क्या है तो कि समन का जो बाद में विरोधी सब्द बना पुराने पथरों में जो मिलता है और सोकी पथ्रों की किताब हो बंपन से बार्मन बना है और निया ब्रह्म बना है यह बड़ा अजीब सा सब्द है क्योंकि समण जो है सब्द वो पुरुसवाचक है यानि कि मेल है और उसका जो फीमेल है वो समनी है सम्णी मगर जो बमन सब्द है बमन का फीवेल सब्द नहीं है यानि आपने ब्रहमन सब्द सुना होगा बमन सब्द सुना होगा मगर ब्रहमनी सब्द नहीं सुना होगा ब्रहमनी सब्द नहीं सुना होगा इस से ये पता चलता है कि ये जो सब्द है इसके पास औरत ही नहीं है अगर औरत होती ही तो उस समय हमारी लोग उसको जो नाम दिया है हमने नाम दिया उनको बंबन तो बंबनी बोलते बंबनी नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि अगर हम यहां से बाहर जा रहे हैं भारत से बाहर जा रहे हैं सपोज हम कहां जा रहे हैं हम जा रहे हैं रूस के अंदर लड़ने के लिए तो लड़ने में हम अपनी समड़ी थोड़ी सब तो मिलता है नहीं है इसको बहुत ज्यादा किताब पढ़ पढ़ रही किया सकता नहीं है बस आप सोच लो समझ लो तो आपको सब्सक्राइब वारे में जानका हिए देगा आपकी काश्ट खतम हो जाएंगी सारी और जो आज की तरह मत चलने हो सारे मत खतम हो जाएंगी तो कि आपको कोई नहीं बताएगा कि जब हम समढ़ थे तब भारत के अंदर हम ही हम थे या जिनको तीर्थर का जैन बोलते हैं वो ही वो थे तो जितने भारत में कनवर्टिड लोग हैं जो बदले हैं जिन्होंने अपने इमत बदले हैं जो God वाले लिजन लेके हैं अधिकतर थोड़े से लोगो चौड़े उनकी प detector हो जाती है तो मुसल्मान कोई नहीं था भारत के अंदर तो सारे लोग यही के गर्वह तो हिसाई कोई नहीं था, तो यहीं के लोग कर्वह तो सिख कोई नहीं था तो यहीं के लोग कनवर्ट हुए तो रवीद ऐसिया कोई नहीं था तो यहीं के लोग कनवर्ट हुए तो कविरपंथी कोई नहीं था तो यहीं के लोग कनवर्ट हुए नामदेवी कोई नहीं था तो नामदेव यहीं के कनवर्ट हुए तो कोई गाड से संफटा बना हुआ है पीसलिए कोई कित्र नहीं करता आप किताब निगे भी और देखो तो सश्रम करने वाले लोग हो चन्होंने शिर्मन संफ में रख्षा करेंगी श्रम और संसक्ति हमारी ऐसी है हमारी स्रमना संसक्ति है मर जाते हैं मकर समझ में नहीं आती हैं को कि हम राजाओं की संसक्ति है हमारे बुद्ध की संसक्ति है हमारे बुद्ध की संसक्ति है हमारे पास में यह महनत करने वाली संसक्ति नहीं है जिसको हम लेवर यह महनत करने वाला हम हम बता नहीं है तो आप बच्छों क्या बता होगे तो पोई चीवर पेन के आता है कोई लपेड के आता है को ग्यानी होता उसकी बात मालेते हैं क्योंकि घुट नाम के बिश्चे डिगरी है व्क बोला सब्सक्राइब बनाएं और जो किताब हो सई जो किताबें उन्होंने ल लेखा है नहीं हमारे काम तो हमस्कती जो लोग हमें खुद गुलंगुलाब बनाने के लिए इसलिए समढ है को जितनी अची तरह से समझ लेंगे अच्छी तरह से अपने संग को पहचाल लेंगे पुराना सब्सक्रूंद और बहुत पुराना है और इसको हमेसा याद करके जितना इसको बड़ा सके और इसको समण ही बोलें से में अंग्रेजी में समण लिखा जाता है मगा समण ही बोलें तब ही इसको जीत पाएंगे तो आपको कोई यह बताएगा नहीं इसलिए आपको यह बताना है दूसरा आपको यह कोई नहीं आजाओ कि तो मेरे पिछह आजाओ मेरे संग्ठर में आजाओ मेरे मत में आजाओ ऐसे आजाओ वैसे आजाओ इसके सब्सक्राइब लोगों नहीं बनाया था इसे लब को इंटाने अब हमacakt ह सुर्ण को समर्संग पड़ रहा है क्योंकि पुरह जिन लोगों ने बनाये था वो समर्स थे हमीं लोगा थे और इसकी ऐडेंटिटी किलियर हो जाए और यह वह हो जाएकिन है यह लुखते तो समर्संग में जोडने का उड़िया है और क्यों आना है क्योंकि इसके फायदे है इंखटे उने चुटे चूटे उने के फायदे है तो वो चोटी चोटे चोट सारी हैं और हेमारे सिंबल व ही चक्र के हैं नहीं कि साइन है तो वही सरक् 봉ही धम चक्र समढ संग में जगे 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 के लोगों ने चक्राइइ कैसे 20 गाओं है 20 गाओं के लोग आपस में मिलके एक सर्क्ल बना लिया उस गाओं के लोग आपस में मिलके एक सर्क्ल बना लिया वो सारे सर्क्ल मिलके आगे वाले गाओं से चुड़के एक सर्क्ल बना लिया उन लोगों ने मिलके और आगे सहर वाले लोगों से मिलके सर्क्ल बना है वो जो भिक्कू थे जो उन सरकलों से जोड़े हुए थे वह वहां जाते थे वहां सवा लगती थी उनको बताते थे यह नहीं खोज हुई है यह बुद्धने नया खोजा इससे बड़ा फाइदा है आपको ऐसे करना है पर आगे वालों को बताना है वह आगे वालों को बता कर नएनी चीज़ों में उलज गए और उसमें लगे तो हमको क्या करना है क्योंकि अब जुड़ने और जुड़ने का काम आगे बढ़ना है पांच-छे मेने हमको हो लिए हैं इस कंसेप्ट को समझते हुए यह कंसेप्ट को सब समझ गये हैं कि जुड़ना जुड़ना क्यों क्योंकि हम बचेंगे तभी जब जुड़ेंगे और मेरे बाद में जो लोग आएंगे अभी रमेज जी आएंगे और बताएंगे आपको कि जुड़ना जुड़ना क्या होता है तो कैसे जुड़ेंगे आप जहां भी हैं यहां इस समय 94 लोग है 94 के 94 लोग, 94 लोग, 94 लोग ने इसको छोड़ो दो तो पढ़ाई कर रही है यह तो पढ़हा है यह सब घातने रहेटे किष़ोड़ों और अपनी घरवालयों क्या कहेंगे रोटी बनाएगी यह काम करेजी फोड़ासा इसको रहते हैं जोड को किसको जब अपनों को छोड़ दोगे तो दूसरों से उम्म सबसे पहले बच्चों की बचानी है आप तो सब निकल लोगे क्योंकि आपकी उमर तो पूरी हो गई है अगर उनको सिखा के नहीं जाओगे तो आगे लड़ेगा कौन और लड़ेगा कौन कोई नहीं तो बचेगा कौन और जब कोई बचे करी तो नस्ट खतम हो जाएगी तो जिनको लड़ना है उनको साथ लेकर नहीं आओगे तो सीखेंगे कैसी जैसे पार के अंदर एक बूड़ा वेपकुक सा बूड़ा और वो छोटे छोड़े बच्चों के आगे वो बात है सिखा रहा था जो उसने जीवन भर सीखी है वही पुरानी परंपरा वही पुरान नाम बड़े खुस हो गए बड़े खुस हो गया और वो बच्चे बिल्कुन नादान दो तो तीन-तीन साल गे बच्चे वो क्या जाने क्या सिखा रहा है वह उनके अंदर लिख देगा इस बात को वो बिना सोचे समझे फरूसी का नाम लेंगे जिस नाम से वह पैसान है उन पतनी को बचा कर नहीं रखेगा जो अपने माबाब को बचा कर नहीं रखेगा उसके माबाब बचेंगे उसके बचे बचेंगे वो खुद बचेगा क्यों कि बचाने वाले मारे जाएंगे और जो मैदान में उतरेंगे और जो आएंगे क्या मैदान है क्या आना है जानकारी क कि उम्मीद करना बंद कर दो और जब दूसरे से अंपीद करना बंद कर दोगे तो पिर आएगा क्यों कोजा आ बिल्सरे से आपतक कहने का और लिजर 2 हैं संजीब मैं संभी आर यानि की जो संविलन होते नो मैं 35-85-90-35, यह लोग हैं जो पके हुए आमें कभी भी टपक जाएं और यह टपक जाएंगे तो नीचे वालों को क्या पता चलेगा कि स्था पता चलेगा नहीं, तो मोमेंट का फेल होने का कारण यह है हमने जो शुरुआत की है वो खराब सुरुआत की है, सारी जहां भी लोग खटे हो रहे हैं वहां उन्होंने अपने घर के जो तीन हिस्से पिश्टर परशंट हिस्सा है उसको तो रख दिया घर में बचा के और खुद चले आए मैदान में और वहां भी जाके खटे नहीं हो रहे हैं वहां भी जाके एक नहीं हो रहे हैं वहां भी जाके लाकों पढ़ाई की अलग है, टीचरों की अलग है, ये सब अलग-अलग है, तो इसलिए बात बन नहीं पा रहे हैं, और बात बनेगी भी नहीं, तो ये जो समढ़ संग सब्द है, अगर इसका इस्तमाल करेंगे और इसको समझाएंगे, कि हर व्यक्तिस का मेंबर होता है, जो काम करत तो कुछ बात हैं बताएंगे कि संग की विसेस्ता क्या है कि संग में काश्ट का कोई चक्क्र नहीं है कोई व्यक्ति यहां जाती लेके आता है उसका स्वागत नहीं है उसके लिए तृसकार है अगर कोई जाती लेके आता है यहां जाती की बात करता है या जाती का संग्ड़ होना कायकों कि भावा साब हमीयर्ट करने जातियां खत्म की हैं S-3, O-Bc के तीन बड़ी-बड़ी पित पितारी बंधी है वही आपके फिर खोल के जाती बना दी हैं तो जाती तो जहर है जाती तो विना सि है और वसब खुद कहते हैं कि इसका अरलेट करना है खौतनी जर से ख़राब है tभी तो खतनी तो जो आदमी जात लेके आयेगा जाती बात करेगा जाती बनाएगा व सफ़क्त गर्लाएगा खराब मत तो उनका धंब था बुद्ध था तो उनको ये पता नहीं है कि वो सारे के सारे धंबिक थे सारे सारे बजिश्टे ये बात कोई नहीं बगाएगा तो देखो कितने कमाल की बात है कि मैं जामिया मिलिया यूनिवर्स्टी में पढ़ा हुआ जामिया मिलिया यूनिवर्स्ट है निसे आपने वारें बताईंगे उनमें बहुत सारी जातियां हैं ब्रहमण उनमें जो पस्मानदा नाम सा मुसलिमान बने हमारे चाचा तब मुसलिमान बने उनको यह पता है कि वो लोग मुसलिमान बने हैं उन से पूछो मुसलिमान से पहले क्या थे इसको वो करनी काट जाते हैं उनको लगता है कि मुसलिमान से पहले वो नाम हम बता रहे हैं उसके वो गेंच्ट हैं हम उसका नाम कि ब्द्ष् से पहले वह समर्ण यानि ब्द्षmers साल पहले हैं तो समर्ण थे युझा उन्हेसरी पहचान है नहीं स्यासरा जा जानए है प्यार है अगर आप अनको यह बात कहीं कि भई आप hier अभी बने हो पहले आप समण थे, इस बात को मननें नहीं कर पाएंगे, क्योंकि mileстран के और जो इरान के छोटे से हिस्से के और जो पाकिस्तान के बंगला-देश के लोग हैं, वो सब जानते हैं, हम तो अभी के मुस्लिम हैं, उस से पहले हम buddh के अनुयाई थे जो धंके थे उससे पहले हम समण लोग थे जब बुद्ध भी नहीं थे तो ये बात अगर हम उनको बताते हैं बारबार बताते हैं बारबार बताते हैं या उनसे पूसते हैं तो अधिकतर चालाक लोग क्या करते हैं जो नहीं चानते कि हम बुद्ध से पहले त चाहते हो तो आप हमारी बात काटके बुद्ध की बाद कर न चाहते हो तो वह बूर्सार है उसको हटा कर आपको गुद्ध में उल्जा देंगे आप कहो कि predict यह फिले लोग हैं एक वेक्ती दस आदमियों के दस महिलाओं के या दस बच्चों के या दस जिन को जानता है उनके फोन नमबर लिख ले उनसे बात कर ले कि भई मैं तुम्हारा एक सर्कल बना रहा है दस लोगों का ग्यार मां वो खुद होगा और उस सर्कल को यहां आकर दे दे कि यह दस गयारे लोग मैं सरकल में जोड़ deshalb कल्ड होगा इस सरकल जोड़ते जाएंगे जिस सहर का हो नुक्त तक यह को या मेरी एक गंटे में पूरे देश में चला जाए अगर सरकल त्यार हो रहे मुरदावाद में काफी सरकल त्यार हो गए हैं अ सुर्ड हो ग Patriot थ्यार कर लिए फिर भी ऐसे इंटची डियार कि आ खिंद गडाल तो आप называется अब जोडने जोडना कैसा है क्योंकि क्या वारी प्रसंद आया जी जोड़ें कैसे जोड़ें कैसे तो पुराने तरीके से जोड़ेंगे वही तरीका परफेक्ट है और पूरी दुनिया ने वही अडॉट किया है पूरी दुनिया के पास में जो मुल्टी लेवल और ना उनके पास कागस था ना पैंथा ना पैंजलती और अक्षर भी नहीं थे उस समय तक यानि लेक नहीं लिखाई बनी नहीं इसक्रिप्ट थी नहीं तो मुझवारी बात हुआ करती थी तो फिर भी वह अपना मैसेज बहुत जल्दी पहुंचा रही तो बुद्ध ने को पहुंचा थे तो एक दिन के अंदर सारी बात पहुंचा थी दो दिन पहुंचा थी तब साधर नहीं थे अब आपकी बात एक घंटे में पूरे देसे पहुंच जाएगी और बड़ा लाब होगा आपको कैसे लाब होगा मालो जैसे आपका कोई एक्षिटन किसी का हो गया गुरूप भी पॉजिटिव आपको ब्रट चाहिए अब मांगते फरो आप अगर आप नेट वर्क में अगर जुड़ जाओगे तो आप उसमें लिखो कि भई फलाना है फलाने में यह है तो जो पास का नेट वर्क में होगा जो सर्कल में पास का पंदा होगा पहुंच जा है जो सर्कल में होगा वो मुझे डाले यह मेरा एड़ा से फोन नमर है मैं फलाने सर्कल का फलाना आदमी हूँ उस सर्कल के आसपास के जो की आपको पास आ जाएंगे आपके घर पर अगर मानलो कोई दिक्कत आ जाती है आप घर पे नहीं है और आप मैसेज बेज़ें सर्क जाएंगे जाएंगे प्लांत मैंतर बने रहेंगे जब तक आपका नेट वर्ड़ चलता रहेगा और अगर आपके मोबाइल भी बंद कर दीए तो भी आपको मदाद मिल zाएगी कैसे मैं जिस हुले में रहता हूं उस महले में इस को ब्रदा शले बहुत ज्यादा मोहले में क्या होगा 10 कदम बीस कदम पर घर होगा तो मुझे कोई दिक्कत है तो मैंने पॉड़ास को कह दिया यह दिक्कत है पौड़ास वाला जो अगले को जानता होगा उसको कहेगा बीस कदम पर जाके ऐसे करते करते हैं पूरे सेहर में दो-तिन घंटे के अंदर बात पहुंच जाएगी कि यह दिक्कत है और यह काम करना है जन्संख्या बल के अंदर अगर कनेक्टिविटी हो तो जन्संख्या बल का फाइदा है खाली बोट डालने से फाइदा नहीं है आप सोचें के बोट डाल दिया अ उससे अगर फाइदा होता तो दो अपरेल को जो हमारा जो सम्मिधान में से एक हिस्सा चला गया था वो नहीं जुड़ पाता क्योंकि आए नहीं जोडने के लिए तो हम ही लोग आए तो वहां नेटवर्किंग की कनेक्टिविटी ऑटोमेंटिक होई वहां आपने की नहीं अग्या जिनके पास उनके पास Puis चला गया जिनके पास मॉबाइल नहीं था उन्होंने बटा लिया के दो तारुक के आधेस कहां से आया किसने दीया यह तो आग्त तर पता रहूंद है मगर वह सीकिर रियगुलिट कर लेते हैं तो वह यह लोगों है यह लगा दीजिये आपके सारे काम लगबग होने सुरू हो जाएंगे क्योंकि जिसका पीछे लोग खड़े हो जाते हैं जिसका मनुवल बढ़ जाता है जिसके पीछे 10-20 लोग होते हैं वो अगर रात को भूका भी सो जा तो सुबह को चेहरे पर चमक उसकी उठती है और कोई भर पेट खाना ख खतम हो जाएगा जैसे जैसे हम जुड़ेंगे वैसे वैसे हमारी मुसीवतें कम हो जाएंगी जैसे जैसे हम जुड़ेंगे वैसे वैसे हमारा स्वास्तर ठीक हो जाएगा जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे हमारे बच्चे सब आपस में मिल जाएंगे जैसे जैसे ज जबराते हैं फिर लोग हमसे घबराएंगे यह पहले भी हुआ है यह भी होगा इसलिए जिद्ध है जुडने की और जोडने की अब जोडने का फार्मॉला आपके पास है जो हाउस से पास है आपने वन प्लस टैन यानि कि एक आप और दस लोग आपने जोड़ने हैं कैसी भी अब जोड़ी आपने अच्छे तरह समझाया सभी शाथियों को अउमीद करते हैं कि बहुत सुंदर सुदिर जी आपने सारी सर्थ को खोल के रखा है लोगों की संकाइद दूर होंगी समाज को समझने की जरूरत है जिए जो ने की जरूरत है इससे बढ़िया और कोई नही ही अश्जा सकते हुआ है खोलने सारा इतिहास सारी जानकारी सारा जो कुछ करना है कैसे करना है सबकुछ कृठा अब हम सब साथियों की जम्यदारी ही इन बातों को हमागे समाज में प्छेलाएं अ हम रिकॉर्डिंग भी डालें आगे लोगों को, क्योंकि हाँ सब नहीं सुन पाते हैं. आप सबी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है, ये सभी copyright free हैं, आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle प की चलाएं, क्योंकि धम सबका है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सों का है, उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं, हमारा सिर्फ इतना right है इसके, कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद. कर देड़े बता था है, झारी ये फ्हुर्सों कर देचपा ςुझा सारी ये Rechtें, हम बताते हैं, हम जो झाह भगवान बुद्ध प्रोण हैं, हम सके बताते हैं, हम झाफ। दूशा वे ये गटाय। कर दो कर दो दो कर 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 दो झाल झाल